इसा लगता है कि इन दुनों विमान कमपनियों और उसके यात्रियों पर एक साथ मुसीबट तूट पड़ी है कभी बंकी धंकी तो कभी फ्लाइट की लेंडिंग में समस्या और अब एर इंडिया के विमान में लेंडिंग से पहले फ्यूल खत्म होने की बात ये तमाम बातें हवाई सफर करने वाली यात्रियों के दिल में डर पैदा करती हैं तार्य मामला एर इंडिया की फ्लाइट का है जिसे उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनों में चौजरी चरनर सिंग और डे पर इमर्जेंसी लेंडिंग कराई गई इससे पहले विमान दो बार कोशिश करने के बाद भी रेंवी पर उतर नहीं सका ऐसे में इस विमान की इमर्जेंसी लेंडिंग कराई गई इस दोरान विमान में दो सो यात्री सवार थे बताया जा रहा है कि विमान का इंदन खत्म होने वाला था दरसल दो बार लेंडिंग की कोशिश असफल रहने पर वारानसी डायवर्ट करने की मांग की गई लेकिन फ्यूल खत्म होने की वज़ा से ऐसा करने की इजादत नहीं मिल सकी इसके बाद विमान को लखनों हैड़े पर उतारा गया जानकारी की मताविक एक इंडिया का विमान AI-431 सोमवार को दिल्ली से लखनों के लिए उडान भरा था जिसके बाद इस विमान की मुश्किल इमर्जनसी लेंडिंग कराईगी बताया जा रहा है कि ये विमान दिल्ली से लखनों पहुँचा और दो बाद लेंडिंग की कोशिश की लेकिन सफल नहीं हो सका इसके बाद वारानसी डावट करने की बात कही गई लेकिन जब फ्यूल के बारे में जानकारी ली गई तो यह बात सामने आए कि विमान में वारानसी पहुच नहीं पाएगा लेहादा विमान एक बार चक्कर लगा कर दूसरी बार लेंडिंग का प्रयास किया लेकिन दिक्कत यहा थी कि उस वक्त कई बिमान पहले से लेंडिंग के लिए कतार में थे इसके बाद यह जानकारी A.T.C. को दी गई इसके बाद लो फ्यूल की वज़ा से बिमान की वारानसी एरपोर्ट पर इमरजन्सी लेंडिंग कराई गई बिमान जब एरपोर्ट उतरा तब जाकर यात्रियों ने राहत की सांस ली एरपोर्ट पर आपात इस्तिती में लेंडिंग की सूचना मिलते ही दमकल के वाहन दमकल कर्मी, रेस्क्यू कर्मी और एंबुलेंस रन्वे पर पहुँच गए बड़ी संक्या में मेडिकल स्टाप भी तैनात कर दिया गया, आखिरकार तीसे प्रियास में बिमान सही सलामत उतर गया वहीं दूसरी तरह बैंगलूरू से लखनोग आ रहा है इंडिगो के बिमान 6E196 में बम की सूचना ने एक बार फिर यात्रियों को परिशान कर दिया इस बिमान ने बैंगलूरू से एक बज़े उड़ान भरी और लखनोग में दो पहर तीन बच कर तीस मिनट पर लैंड किया इस बीज बिमान में बम होने की जानकारी मिली, पिछले कई दिनों से मिल रही बम की अफवाहों ने लोगों को परिशान कर दिया सुस्तरों के मताबिक बिमान को लखनों में लैंडिंग के बाद आईसूलेशन वे पर ले जाया गया और CISF ने पुरे बिमान की जांच की, हलाकि एक बार फिर ये अफवाह ही निकली लेकिन पिछले दिनों कई बार इस तरह की अफवाह मिलने से लोगों में दहशत का माहौल है फिल्हाल के लिए बस इतना ही बाकिया अप्रेट भी बने रही है वन इंडिया हैंडि के साथ